Hello everyone, this is Manmohan Tiwari and you're watching our channel FinancialPandit. एक नए वीडियो के साथ मैं फिर आया हूँ। हर एक दिन Mutual Fund investment से रिलेटेड आपके लिए वीडियो लेके आता हूँ। वाकई में आप चाहते हो वीडियो का अपडेशन सबसे पहले मिले, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो और लाइक और शेयर करना ना भूलो। आज वीडियो में क्या स्पेशल होने वाला है मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे संक्षेप में बता देता हूँ। देखो, फंड switch के बारे में आप जानते होंगे, कई बार इन्वेस्टर को काफ़ी नुकसान होता है। कई बार एक साल डेढ़ साल कंप्लीट होने के बाद इन्वेस्टर को एहसास होता है कि ऐसे Mutual Fund में कुछ खास रिटर्न हमें नहीं मिल सकता है, और फिर क्या किया जाता है, फंड switch किया जाता है, एक दूसरे Mutual Fund में अपना पूरा पैसा यहाँ पे लगा देते हैं। देखो, गलत टाइम पे अगर आप यहाँ पे फंड switch करते हो तो आने वाले टाइम में फिर से आपको नुकसान फेस करना पड़ेगा। इन्वेस्टर क्या करता है कि रिसर्च करने के बाद एक अच्छे फंड का सिलेक्शन करता है और उसमें अपना पूरा पैसा लगा देता है। लेकिन गलत टाइम पे, गलत टाइम के सिलेक्शन के चलते एक साल डेढ़ साल इन्वेस्टर को फिर से रुकना पड़ता है। आज मैं वीडियो में बताऊंगा कि कैसे और किस टाइम पे आपको यहाँ पे फंड switch करना चाहिए। इक्विटी टू इक्विटी अगर Mutual Fund में आप फंड switch कर रहे हैं तो आपको कौन-कौन से बातों को ध्यान रखना चाहिए। इक्विटी टू डेप्ट में अगर जा रहे हैं तो आपको कौन-कौन से बातों को ध्यान रखना चाहिए। डेप्ट टू इक्विटी में अगर आप शिफ्ट हो रहे हैं तो आपको कौन से बातों को ध्यान रखना चाहिए। और डेप्ट टू डेप्ट Mutual Fund में अगर आप switch कर रहे हैं तो मैं इसके बारे में भी बताऊंगा कि आप कौन-कौन से बातों को ध्यान में रख के और किस टाइम ऐसे Mutual Fund से switch करना चाहिए। यहाँ पे फंड switch का मतलब समझते हैं, बहुत सिंपल तरीके से समझाऊंगा। देखो, फंड switch का मतलब है कि आप एक Mutual Fund से दूसरे Mutual Fund में शिफ्ट कर रहे हो। It means कि आपका जो भी पैसा है अब वो दूसरे Mutual Fund में इन्वेस्टेड होगा। अब कैसे होगा, देखो मैं आपको बहुत एग्जाम्पल, बहुत ही सिंपल एग्जाम्पल के साथ समझाना चाहता हूं। मान लो आप एबीसी Mutual Fund में इन्वेस्टेड हो, एक साल से उसमें एसआईपी कर रहे हो, ऑलमोस्ट यहाँ पे आपका फंड का वैल्यू 1,20,000 है, लेकिन अगर रिटर्न देखा जाए तो सिर्फ एक साल में 2 से 3% का रिटर्न है, आप सेटिस्फाइड नहीं हो। तो अब आप यहाँ पे एक्स वाई जेड में switch करना चाहते हो। यहाँ पे आपका जो एबीसी Mutual Fund में पैसा है वहाँ पे वो रिडीम होगा और वो पैसा जितना भी आपका फंड वैल्यू है वो fund value X Y Z Mutual Fund में फंड में इन्वेस्ट हो जाएगा। अब देखो, एबीसी Mutual Fund से आप पैसा निकाल लिए और वो पैसा X Y Z Mutual Fund में डाल दिए। This is called fund switch. Exactly ये जो प्रोसेस है ये एक फंड switch का प्रोसेस है। बहुत सिंपल तरीका है, अपना जो भी पैसा है उसको रिडीम कर दिया और एक नए फंड में इन्वेस्ट कर दिया। It means कि यहाँ पे एक न्यू इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर दिया आपने।
चलिए ये तो क्लियर है। अब देखो, जब मार्केट में बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, जब आपको कोई Mutual Fund ज़्यादा रिटर्न नहीं देता है जो आपका एक्सपेक्टेशन है, जो भी Mutual Fund आपको लगता है कि लॉन्ग ड्यूरेशन में मेरे को ज़्यादा रिटर्न नहीं देगा, प्रॉफिट ज़्यादा नहीं देगा, तो ऐसी स्थिति में आप फंड switch करते हो। देखो, गलत टाइम पे फंड switch करोगे तो नुकसान फिर आपको आगे फेस करना पड़ेगा। मैं सबसे पहले equity to equity fund switch का थोड़ा सा यहाँ पे आपको समझाना चाहता हूँ। देखो, equity to equity mutual fund में अगर आप शिफ्ट कर रहे हो, switch कर रहे हो, तो आपको एक चीज़ समझना पड़ेगा। मान लो मार्केट बहुत हाई है, मार्केट बहुत ही हाई लेवल पे ट्रेड हो रहा है। अब जिस Mutual Fund में आप इन्वेस्टेड हो उसमें 2 से 3% का रिटर्न है। आप चाहते हो कि दूसरे Mutual Fund में 18 से 20% का रिटर्न है, क्यों ना मैं दूसरे Mutual Fund में शिफ्ट हो जाऊं। अब आप जो 1,20,000 रुपये है वो आप रिडीम करवा के उस दूसरे Mutual Fund में शिफ्ट कर रहे हो। जो आपका वो पूरा पैसा 1,20,000 है वो लमसम इन्वेस्टमेंट होगा। थोड़ा इस बात को ध्यान से समझो, जो भी आपका पूरा पैसा है, पूरा पैसा 1,20,000 दूसरे फंड में न्यू इन्वेस्टमेंट होगा एज ए लमसम, और उस समय एनएवी बहुत ही महंगा है। आपने 1,20,000 लमसम इन्वेस्टमेंट कर दिया जब मार्केट बहुत महंगा है। अब देखो थ्योरी क्या कहता है, इन्वेस्टमेंट का थ्योरी ये कहता है कि जब भी हम लमसम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें गिरावट पे खरीदना चाहिए, हमें एनएवी जब सस्ता हो तब खरीदना चाहिए। तो हम फंड switch कर रहे हैं और हमने ये नोटिस नहीं किया कि मार्केट बहुत हाई है और जिस फंड के साथ जुड़ रहे हैं उसका यहाँ पे भी बहुत महंगा है और यहाँ पे आपका इनडायरेक्टली लमसम इन्वेस्टमेंट हो रहा है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना पड़ेगा जब भी आप equity to equity mutual fund में शिफ्ट कर रहे हैं, फंड का switch कर रहे हैं, बहुत मार्केट जब बहुत महंगा हो तो switch ना करें। और अगर switch करना भी है तो उसका तरीका है आपके, जिस फंड से रिडीम करवाना चाहते हैं उस फंड से रिडीम कर लें, उस पैसे को अपने सेविंग अकाउंट में रख लें और उस पैसे को किसी डेप्ट और लिक्विड फंड में ट्रांसफ़र कर दें। 8% 9% का रिटर्न मिलता जाएगा, it's okay, not an issue. लेकिन जब मार्केट ब्रेक हो, क्रैक हो, इट मीन्स कि 1000 पॉइंट, 500 पॉइंट का गिरावट दिखे, कुछ पैसा लिक्विड फंड से निकाल के उस इक्विटी में डालते जाए, हर गिरावट में कुछ थोड़ा थोड़ा जोड़ते जाएं। यहाँ पे आपका फंड switch भी होगा, जिस इक्विटी फंड में आप जाना चाहते हैं उसमें धीरे धीरे आपका पूरा पैसा इन्वेस्ट भी हो जाएगा और आपको एनएवी सस्ता भी मिल जाएगा और यहाँ पे आपको लॉन्ग ड्यूरेशन में इसका काफ़ी ज़्यादा मुनाफा देखने को मिलेगा। तो इक्विटी टू इक्विटी अगर आपको यहाँ पे फंड switch करना है तो हमेशा ध्यान दें, जब मार्केट महंगा हो तो आपको switch नहीं करना। अब इक्विटी टू डेप्ट समझते हैं। कोई mutual fund, equity oriented mutual fund से आप डेप्ट Mutual Fund में यहाँ पे switch करना चाहते हो तो किस टाइम कर सकते हो? देखो, जब मार्केट बहुत महंगा हो, आपको जो रिटर्न चाहिए उससे सेटिस्फाइड हो, आपका गोल कंप्लीट हो गया हो, या फिर आपको लगता है कि यहाँ से मार्केट में अब गिरावट होने वाला है, हो सकता है यहाँ से ब्रेक हो, यहाँ से क्रैक हो, उस समय आप इक्विटी से डेप्ट में अपना पैसा switch कर सकते हो। देखो, मार्केट अगर बहुत गिरा हुआ है तो उस समय अपना नुकसान सह के किसी डेप्ट फंड में पैसा नहीं लगाना चाहिए। इक्विटी Mutual Fund से नुकसान सह के डेप्ट फंड में पैसा ट्रांसफर ना करें या डेप्ट फंड में यहाँ पे switch ना करें। जब मार्केट महंगा हो तो इक्विटी से डेप्ट में यहाँ पे switch करना सबसे सही टाइम है। चलिए तीसरी बात करते हैं तो इक्विटी। जब आपको डेप्ट Mutual Fund से इक्विटी Mutual Fund में switch करना है, सही टाइम क्या है? जब मार्केट बहुत मंदा हो, बहुत गिरा हुआ हो। एग्जैक्टली अब आपको लगता है कि यहाँ से मार्केट में बहुत तेज़ी आने वाला है, तो आप उस समय डेप्ट से इक्विटी में switch कर जाएं। जो भी पैसा है, देखो अगर रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो शिफ्ट करना बनता ही नहीं है, लेकिन अगर आप एग्जैक्टली थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, अब आपको पता है कि मार्केट अपने बॉटम पे ट्रेड कर रहा है और यहाँ से हमें तेज़ी देखने को मिल सकता है, तो उस समय आप डेप्ट से इक्विटी में फंड switch कर सकते हैं। सही टाइम है सबसे। अब लास्ट वन, डेप्ट टू डेप्ट फंड में अगर आपको switch करना है तो कौन से बातों को ध्यान रखना है। डेप्ट टू डेप्ट फंड में switch करना है तो हमेशा देखो कि जिस फंड में हम जा रहे हैं उस समय उसमें काफ़ी गिरावट तो नहीं है, वो ऐसे फंड में काफ़ी ज़्यादा दबाव तो नहीं है, उसके पोर्टफोलियो में जहां पैसा लग रहा है, जिस बॉन्ड में लग रहा है, वो कुछ ज़्यादा रिस्क तो नहीं जनरेट करता है। और इन सारी बातों को ध्यान में रख के आपको डेप्ट टू डेप्ट फंड में switch करना चाहिए। देखो यहाँ पे चार पॉइंट मैंने कंसीडर किया कि इक्विटी से इक्विटी में अगर आपको शिफ्ट करना है तो किन बातों को ध्यान रखना और किस समय कर सकते हो। इक्विटी टू डेप्ट में अगर आपको यहाँ पे फंड switch करना है तो कौन सी बातों को ध्यान रखना है, और डेप्ट टू डेप्ट में और यहाँ डेप्ट टू इक्विटी में मैंने यहाँ पे समझा दिया। तो इस चार पॉइंट को कंसीडर करके जब भी अगर आप फंड switch करें तो इन बातों को थोड़ा सा एक बार सोच लें, क्या आने वाले टाइम में आप अपने फंड switch करके आप नुकसान तो नहीं फेस करोगे। इन चार पॉइंट को कंसीडर कर लिए तो एग्जैक्टली जब आप फंड switch करोगे तो आपको आने वाले टाइम में कभी नुकसान नहीं होगा। अगर आपने इस पॉइंट को ध्यान नहीं दिया, हो सकता है नुकसान ना हो लेकिन कम रिटर्न मिले, कम रिटर्न मिले। तो अगर आपको लगता है कुछ एक पॉइंट आपके माइंड में है इस वीडियो से रिलेटेड, बेझिझक कमेंट बॉक्स में क्वेरी जनरेट करें। आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तो अभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।